वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज हम सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए एक फैसले के बारे में बात करेंगे, जो कि पति पत्नी को लेकर आया है। अगर आपका मैट्रिमोनियल विवाद है, चाहे आप पति हैं या फिर पत्नी हैं, इससे दोनों को ही फ़ायदा होगा। इस मामले में हस्बैंड ने अपनी तरफ से एक ट्रांसफ़र पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में लगाई, अपने डाइवोर्स के मामले को ट्रांसफ़र करवाने के लिए, जो कि कोलकाता से न्यू दिल्ली में करवाना था। उसके बाद इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये दिशा निर्देश दिए कि पहले इस मामले को मेडिएशन में भेज दिया जाए। उसके बाद जब दोनों पार्टीज़ को मेडिएशन में बुलाया गया तो दोनों ही पार्टीज़ ने CETTLEMENT की। CETTLEMENT में कुछ शर्तें रखी गई, जैसे कि पहली शर्त थी, एक महीने में दोनों पार्टीज़ म्यूचुअल डाइवोर्स के लिए कोर्ट में अपीयर होंगी। दूसरी शर्त थी, दोनों के नाम पर एक जॉइंट प्रॉपर्टी थी, उस प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग दोनों ही पार्टीज़ एचडीएफसी बैंक में जाएगी और एचडीएफसी बैंक से उस प्रॉपर्टी के डॉक्यूमेंट को रिलीज़ करवाकर उस प्रॉपर्टी को वाइफ को दे दिया जाएगा। उसके बाद तीसरी शर्त थी, एक और प्रॉपर्टी थी जो हस्बैंड और वाइफ की जॉइंट प्रॉपर्टी थी, उसको हस्बैंड के नाम पर ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। उसके बाद चौथी शर्त थी, दोनों के जॉइंट अकाउंट को बंद कर दिया जाएगा। पांचवी शर्त ये थी कि वाइफ अपने हस्बैंड से किसी भी तरह की मेंटेनेंस की मांग नहीं करेगी और पत्नी का जो भी सामान अपने पति के घर में पड़ा है वो उसे ले जाएगी। कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 142 में अपनी पावर का यूज़ करते हुए दोनों पक्षों को म्यूचुअल कंसेंट से डाइवोर्स की डिग्री ग्रांट करे और पति या पत्नी ने जो भी एक दूसरे पर केस करके रखे हैं उसको क्वैश या फिर विड्रॉ कर दिया जाए। अगर सुप्रीम कोर्ट कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 142 के तहत डाइवोर्स की डिग्री ग्रांट नहीं करती तो सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के एक महीने के बाद पार्टी खुद ही म्यूचुअल डाइवोर्स के लिए कोर्ट में अपीयर हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में CETTLEMENT एग्रीमेंट को देखते हुए कहा कि दोनों पार्टीज इस एग्रीमेंट के तहत बाउंड रहेंगी और सुप्रीम कोर्ट ने इस केस का निस्तारण कर दिया। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।